जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं डाइजेस्टिव एंजाइम सिरप के बारे में। इस सिरप का उपयोग कहाँ किस बीमारी की समस्या में किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा किन किन रोगों में या कौन सी परेशानी होने पर डॉक्टर के द्वारा डाइजेस्टिव एंजाइम सिरप दिया जाता है। डाइजेस्टिव सिरप एंजाइम का डोज क्या होता है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, यह पूरा डिटेल से आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। सबसे पहले हम इस सिरप के उपयोग जान लेते हैं, कहाँ कहाँ पर इस सिरप का उपयोग किया जाता है। जैसे कि आपको पता है कि यह डाइजेस्टिव एंजाइम सिरप है, डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड जो परेशानी होती है उसमें इस सिरप का उपयोग डॉक्टर के द्वारा मरीज़ को करने के लिए दिया जाता है। जैसे किसी व्यक्ति को इनडाइजेशन की समस्या होती है तो डॉक्टर के द्वारा यह सिरप दिया जाता है। जैसे अपच उसको हो रहा हो, खाना नहीं पच रहा हो, उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा यह सिरप दिया जाता है।
तो
स्टमक फुलनेस की समस्या में जैसे उसे ऐसा लग रहा हो, पेट भरा भरा सा लग रहा हो, खाना खाने का दिल ना कर रहा हो, उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। फ्लाटुलेंस नामक की यह समस्या होती है, उसमें डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है।
फ्लाट है।
फ्लाटुलेंस जिसे आप गैस बनना भी कह सकते हैं, पेट फूला हुआ रहता है और गैस पास होता रहता है, इस कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। जैसे कोई पेशेंट है, उसे स्टार्च का डाइजेशन नहीं हो रहा हो, उस कंडीशन में ये सिरप का उपयोग किया जाता है।
तो
डिस्पेसिया नाम का एक बीमारी है जिसमें व्यक्ति को अपर मिडिल का जो स्टमक सीने के नीचे बीच में जो दर्द होने लगता है, तो इस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है।
है।
गैस्ट्रिक कॉम्प्लिकेशन मतलब स्टमक में कई बार इन्फ्लामेशन हो जाने पर, एब्डोमिनल स्वेलिंग आ जाने पर, तो इस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। और इस सिरप का उपयोग कई बार मरीजों को जो हिचकी आता है तो उस हिचकी को रोकने के लिए ये सिरप दिया जाता है। और इस सिरप का उपयोग जैसे खाना नहीं पच पा रहा हो, गैस की प्रॉब्लम हो रही हो और पेट में दर्द सा हो रहा हो, भूख नहीं लग रहा हो, तो इस समस्या में डॉक्टर इस सिरप का उपयोग मरीज को करने के लिए देते हैं। जैसे कि इस सिरप के कई सारे फायदे होते हैं, जैसे हम खाना खाते हैं, वो खाना हमारा पचता नहीं है तो उसकी वजह से हमें बहुत सारी तकलीफ़ें देखनी पड़ती हैं, बहुत सारी समस्या आज हो जाता है, तो उस समस्या को दूर करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। और इस सिरप का उपयोग जैसे कि अगर किसी का कोई खाना खा रहा हो और वो दुबला पतला हो तो उसे वेट गेन यानी उसकी वजन बढ़ाने में ये सिरप काफ़ी अच्छा मदद करता है। चलिए अब हम इसके डोज के बारे में आपको बताते हैं। जैसे कि जो डोज होता है वो डॉक्टर मरीज़ की स्थिति और उसकी कंडीशन, बीमारी को देखते हुए ये सिरप डोज कैलकुलेट करके बताते हैं। और जैसे कि जो इसका नॉर्मल डोज होता है वो जैसे कि 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम को या फिर 10 एम एल दोपहर को भी दे दिया जा सकता है। नहीं तो ज़्यादातर डॉक्टर इसे सुबह और शाम प्रेस्क्राइब करते हैं, दस दस एम एल सुबह और शाम। और जो इसका डोज होता है डॉक्टर मरीज़ की स्थिति और उसकी कंडीशन को देखते हुए फिर अपने हिसाब से इसका डोज कैलकुलेट करके बताते हैं। ये सिरप खाना खाने के बाद तुरंत ये सिरप लिया जाता है। वैसे तो इस दवा का कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को इसका कोई इस दवा का ओवरडोज की मात्रा में ले रहा है तो उसे नोजिया की समस्या हो सकती है, डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो, हो सकती है।
जैसे अगर
तो ये कुछ इसके साइड इफेक्ट होते हैं। कोई भी दवा लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार संपर्क जरूर करें।
संपर्क
डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह से यह दवा लें। यह दवा सिर्फ वीडियो नॉर्मल जानकारी के लिए बनाया गया है। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें, एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क जरूर करें, फिर कोई दवा लें।
कोई है।